इस वीडियो में हम php को रन करेंगे अपने Visual Studio Code में एंड यहाँ पर मैं आपका कंप्लीट सेटअप बनवाऊंगा और यहाँ पर जो चैम सर्वर से लेके और यहाँ पर जो एक्सटेंशन है वो भी यहाँ पर हम इंस्टॉल करेंगे, कैसे कैसे आप Visual Studio Code में php को रन कर सकते हो। आज की डेट का जो मॉडर्न मेथड है वो यूज़ करके और बहुत ही आसानी से आप रन कर सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, वीडियो को पूरा देखना, आपको कोई भी प्रॉब्लम्स नहीं आएगी। एंड गाइस आपको अपना ब्राउजर ओपन करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है चैम्प डाउनलोड एंड आपको इससे ओपन कर लेना है चैम्प डाउनलोड। ये लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वहाँ से भी आप यहाँ पर आ सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है, हिंदी में हो चुका है, इसे इंग्लिश में करते हैं। तो यहाँ पर चैम्प फॉर विंडो है, ये ये लिनक्स है, ये ओएस है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको करना कौन सा है, ये है 8.2.4, तो ये लेटेस्ट वर्जन है, आपको ये करना है, ठीक है। इस पर आपको क्लिक कर देना। जैसे आप क्लिक करोगे तो ये ऑटोमेटिकली डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। एंड थोड़ा टाइम ले रहा है ये, ठीक है। डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है ऑटोमेटिकली। यहाँ पर मैंने कर लिया, मैं इसे पॉज कर देता हूँ, ठीक है, इसे कैंसिल कर देते हैं, इसे जस्ट इंस्टॉल करते हैं। तो यहाँ पर इसे आपको इंस्टॉल कर लेना है। Uh, active user account control UAC to system. Some function of XAMPP 2 are possible restricted with UAC. Please avoid to install XAMPP to C program missing the right permission only. तो यहाँ पर आपको ओके पे क्लिक करना एंड जैसे ओके पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर इस तरीका आपको इंटरफेस विजिबल होगा एंड आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना और यहाँ पर आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना एंड ये इसकी डायरेक्टरी आप चेंज भी कर सकते हो, लेकिन चेंज ना ही करना, ठीक है। सी ड्राइव के अंदर जाकर ये सेव होगा एंड इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना। ये लैंग्वेज है, इंग्लिश है, तो इसके अंदर बेसिकली डच है और इंग्लिश है, तो इंग्लिश ही रहने देते हैं, डच तो आती नहीं है। तो नेक्स्ट पे क्लिक करना और इंस्टॉल कर, नेक्स्ट पे करना और ये इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा चैम्प सर्वर इंस्टॉल हो चुका। जैसे इसे फिनिश पे क्लिक करते हैं तो जैसे फिनिश पे क्लिक करोगे तो ये स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ से भी काट देते हैं। चैम्प सर्वर को सक्सेसफुली इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पर हम VS Code को डाउनलोड करके उसे इंस्टॉल करते हैं। तो इसके लिए जस्ट आपको अपना ब्राउजर ओपन करना है। तो गाइस यहाँ पर आपको टाइप करना है VS Code download, enter करोगे तो यहाँ पर आपको इसको ओपन कर लेना। ये लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वहाँ से भी आप यहाँ पर आ सकते हो। एंड यहाँ पर इसे इंग्लिश में करते हैं, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हो विंडो के लिए है, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे, ठीक है, तो ये ऑटोमेटिकली डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा।
तो डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है ये। डन गाइस, यहाँ पर हमारा VS Code डाउनलोड हो चुका है, इसे इंस्टॉल करते हैं। इसकी पॉलिसी को एक्सेप्ट कर लेना, नेक्स्ट पे क्लिक करना है एंड आपका इस तरीके से होगा, आपको इनसे क्लिक कर देना, ठीक है, नेक्स्ट कर देना और इंस्टॉल कर लेना। तो यहाँ पर जैसे ही इंस्टॉल होगा तो आपको फिनिश पे कर देना, ठीक है, और ये ओपन हो जाएगा। तो यहाँ से मैं इसे काट देता हूँ, ठीक है, हम इसे बाहर से ओपन करेंगे एंड यहाँ से आपको इसे ओपन करना है। और सबसे पहले करेंगे क्या, यहाँ पर एक फोल्डर बना लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं एक फोल्डर बना लेता हूँ php नाम से, php डेस्कटॉप पे, एंड इसे ओपन करते हैं। फाइल पर आना आपको एंड यहाँ पर आपको आना है ओपन फोल्डर पे और यहाँ पर php नाम से फोल्डर होगा, php, इसे ओपन कर लेते हैं। आप किसी भी नाम से फोल्डर बना सकते हो। और आप यहाँ पर करना क्या है, ठीक है, सबसे पहले तो एक फाइल बनाते हैं। फाइल बनाने के लिए आपको यहाँ पर आना है, ठीक है, और न्यू टेक्स्ट फाइल एंड इसका नाम रख देना है, इसे सेव कर लेना। सेव करने के लिए यहाँ से और इसका कर देते हैं index dot P H P. P H P extension के साथ आपसे आपको इसे सेव करना है एंड इसके बाद आपको कौन सी एक्सटेंशन इंस्टॉल करनी है, यहाँ पर आपको एक्सटेंशन वाला ऑप्शन पाना है। आने के बाद यहाँ पर आपको टाइप करना है P H P इंटेली, php इंटेलीफेंस। तो इसमें करना क्या, यहाँ पर आपको इंस्टॉलेशन का इसमें प्रोसेस दिया होगा, ठीक है, फ्यूचर एंड डिटेल्स, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो आपको इस एक्सटेंशन पे जाना, इसे आपको कॉपी कर लेना, ठीक है, कंट्रोल सी, और यहाँ पर करना क्या, इसके कुछ फीचर को डिसेबल कर देना, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो इसे डिसेबल कर देना। तो यहाँ पर आपको इसे हटाना इस तरीके से और पेस्ट कर देना इसे, और यहाँ पर आपको इसे डिसेबल कर देना, ठीक है। डिसेबल करने के बाद ये जो हमारा, ये वाली हमारी php थी, ठीक है, मैं इसे यहाँ से हटाता हूँ, php, इंटेली, इसे आपको इंस्टॉल कर लेना। इंस्टॉल करने के बाद आपको एक और एक्सटेंशन इंस्टॉल करनी है, php सर्वर, ठीक है, ये आपको एक्सटेंशन इंस्टॉल करनी है, इसे इंस्टॉल कर लेना है यहाँ से। इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पर अगर आप कोडिंग करोगे, ठीक है, इससे पहले करना है क्या, आपको कोडिंग करने से पहले आपको जस्ट आपको यहाँ पर आना है और सी ड्राइव में आना है आपको, और यहाँ पर चैम सर्वर में आना है आपको, एंड यहाँ पर आपको आना है php में, और इसके पाथ को कॉपी कर लेना है यहाँ से, ठीक है, कंट्रोल सी करके। एंड कॉपी करने के बाद यहाँ पर जस्ट आपको यहाँ पर आना, ठीक है, और टाइप करना है एनवायरनमेंट ठीक है, एनवायरनमेंट वेरिएबल्स, ठीक है, यहाँ पर आपको इसे ओपन कर लेना है कंट्रोल पे यहाँ से, और एनवायरनमेंट वेरिएबल्स पर आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको आना है सिस्टम वेरिएबल्स में, ठीक है, और यहाँ पर आपको पाथ दिख रहा होगा इस तरीके से, इस पर आपको डबल क्लिक करना है। जैसे डबल क्लिक करोगे तो ये ओपन हो जाएगा एंड यहाँ पर न्यू करना है, कंट्रोल we करके यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना है, ओके पे क्लिक करना, ओके पे क्लिक करना एंड ओके पे क्लिक करना। एंड इसके बाद यहाँ पर आपको प्रोग्राम लिख लेना है, जैसे मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ, पहले हम P H P and echo and यहाँ पर एक मैसेज प्रिंट कर देते हैं हेलो वर्ल्ड का, हेलो वर्ल्ड, और इसे क्लोज कर देते हैं। इसे सेव करते हैं। सेव करने के लिए आपको यहाँ पर आना और इसे सेव कर देना एंड इसके बाद आपको इसे यहाँ से एग्जिट कर देना, क्योंकि ये रिफ्रेश हो जाएगा वरना आपको एरर आएगी, ठीक है। आपको दोबारा से इसे ओपन करना है Visual studio code को। आपको इसे रन करने के लिए करना है क्या, जस्ट यहाँ पर आपको क्लिक करना है, ठीक है, और सर्व प्रोजेक्ट पर आपको क्लिक कर देना। जैसे आप करोगे तो आपका प्रोजेक्ट रन होना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो हेलो वर्ल्ड, इसका ये आउटपुट आ चुका है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो कि इस पर यहाँ पर भी आपको ऑप्शन दिया है, ठीक है, लाइक जैसे मैंने यहाँ से आपको स्टॉप कर देना तो यहाँ पर आप स्टॉप सर्वर कर देना इस तरीके से, तो आपका सर्वर स्टॉप हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर करना क्या है, जैसे अच्छा एक चीज़ और है जो मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ। यहाँ पर आपको कोडिंग कर दी है ना, तो आपको इस तरीके से कर लेना, ठीक है, इस तरीके से कर लेना। यहाँ पर आपका आउटपुट दिखता रहेगा और आपको यहाँ पर इससे होगा कि आप इधर उधर झांकने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। इस तरीके से आप कोडिंग कर लेना, इसे इस तरीके से कर देना और यहाँ पर आप कोडिंग कर लेना, तो यहाँ पर आपका आउटपुट शो होता रहेगा। तो एंड इसे दोबारा से रन करते हैं, आप यहाँ से भी इसे रन कर सकते हो, ठीक है। यहाँ से आप क्लिक करोगे आपका प्रोजेक्ट रन होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से आप, मैं इसे यहाँ से काट देता हूँ, इस तरीके से यहाँ से काट देते हैं और इसे यहाँ से रन करोगे आप तो प्रोजेक्ट रन होना स्टार्ट हो जाएगा। तो एंड यहाँ से कुछ चेंजेस करते हैं इसमें, जैसे मैं इको कर दूँ और एक और मैसेज प्रिंट करते हैं, जैसे hello this is test of PHP, तो इसे यहाँ सेव कर देते हैं और जैसे सेव करूँगा तो आप इस करना है क्या, ठीक है, आपको यहाँ से इसे रिफ्रेश कर देना, यहाँ से कर दोगे रिफ्रेश तो ये आ जाएगा hello this is test of PHP। यहाँ से भी कर सकते हो आप, इस पर क्लिक करोगे और यहाँ से रिलोड सर्वर पे भी आप कर सकते हो। तो इस तरीके से आप अपनी PHP की कोडिंग कर सकते हो। अच्छा एक चीज़ और, यहाँ पर आपको एक एक्सटेंशन इंस्टॉल कर लेनी है PHP का जो आपको कोड सजेस्ट करे, ठीक है। यहाँ से आपको आना है और PHP करके एक एक्सटेंशन आती है PHP, तो इसे कर लेना आपको, ठीक है। सपोर्ट इंटेलिजेंस डिबगिंग फॉर्मेट है कोड, तो ये करती है क्या, आपको कोड सजेस्ट करती है, ठीक है। थोड़ा सा आप कोड लिखोगे तो आपको पूरा कोड सजेस्ट कर देगी, काफ़ी ज़्यादा आपको फैसिलिटी प्रोवाइड करती है, ये आप जरूर कर लेना, ठीक है। ये आप थोड़ा सा कोड लो, आपको कोड काफ़ी कोड सजेस्ट करती है, इसे कर लेना। यहाँ से आपको काफ़ी लोगों ने किया इसे, आई थिंक 22 लाख लोगों ने इसे किया इंस्टॉल, तो आप यहाँ से इसे कर लेना। तो गाइस आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा किस तरीके से आप अपने लाइव सर्वर का यूज़ करके और PHP को रन कर सकते हो। वो तरीका काफ़ी ईजी होता है, इससे भी थोड़ा ईजी होता है, ठीक है, उसका भी आप यूज़ कर सकते हो लाइव सर्वर का। उसमें होता है क्या, आपको रिफ्रेश करने की जरूरत नहीं पड़ती। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही, और ये वीडियो अगर आपको पसंद है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और अगर आपको कोई प्रॉब्लम्स आ रही है तो आप मुझे कमेंट करो, और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thanks watching guys.